चढ़ा है चांद एसपी साहब।
घर में दाखिल होते ही कमाल साहब की कराहत आवाज़ गूंजी। वो अभी उसका बयान और लड़कियों समेत जगह को देख चुके थे और अंदाज़ा लगा चुके थे कि लाखों का नहीं करोड़ों का नुकसान किया था उनके सपूत ने।
जी, बस आप दोनों की दुआएं हैं।
वो मुस्कुरा कर आसिया बेगम कमाल साहब को देखता खुशी से बोला, जिस पर वो भड़क उठे। अलबत्ता आसिया बेगम ने नम आंखों से नजरें फेर ली। कलेजा जैसे छलनी हो गया था उसके बाजू पर बंधी सफ़ेद पट्टी देखकर।
बकवास बंद करो, समझते क्या हो? कुछ नहीं मेरे पास उन दहशतगर्दों को लौटाने के लिए। एक मासूम बेटी की जान है जिसने अभी दुनिया भी ठीक से नहीं देखी। एक बहू है और बीवी। अगर उन्हें कुछ हुआ तो मैं तुम्हें अपने हाथों से दफन करूंगा एसपी। अगर यही सब करना है तो निकलो यहाँ से, अपनी बेकारी बेनिशान फैमिली को लेकर, जिनका ना कोई आगे ना पीछे।
वो सह खंद हो गए।
ओके, जायदाद का हिस्सा दे निकल जाऊंगा।
वो कंधे उचका कर बोला। कमाल साहब गुर्रा उठे।
शक्ल दफ़ा करो मेरी नज़रों से। पैसों की बात आए तो शक्ल दफ़ा करूं। वाह कमाल साहब वाह। वैसे कहाँ जाऊं, बाहर या बीवी के पास?
गैब से सीढ़ियों और बैरूनी दरवाजे समेत इशारा देते मासूमियत से पूछा। जाओ अंदर, खामोशी से मैं नाश्ता भिजवाती हूँ। उन दोनों महारानियों को भी उठा दो, दोनों घुसी पड़ी हैं अंदर। आसिया बेगम ने जल्दी से कहा, मबादा वो चला ही न जाए यहाँ से। वो मुस्कुरा कर सर हिलाता ऊपर की तरफ बढ़ा। आसिया बेगम अपने खूबरू मर्दाना वजाहत के शाहकार बेटे के पीछे ही पीछे नज़रें उतारी।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं भाई?
उस दिन के बाद वो आज उससे मुखातिब था, मोहब्बत से मुस्कुराता। बुरहान पहले चौंका, फिर उसे खींच कर सीने से लगाया।
वालेकुम सलाम, ठीक हूँ, तुम कैसे हो?
उसकी चौड़ी पुश्त पर हाथ फेरते उसे थपथपाया। दाद हंस पड़ा।
आप जितनी नहीं हो सकती बॉडी। कुछ नहीं, बस
अलग होकर उसे सर खुजाया।
बकवास न कर, पाँच साल छोटे होकर कद में बॉडी में बराबर का खड़ा है। एक लगाऊंगा ना, शादी के शौक ने उम्र से पहले ही। भाई।
उसने एहतजाज किया। पास से गुजरती नूर को देखकर बुरहान कहकहा लगा उठा। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं? आपको गोली लगी है ना? सुबह दाया वो बहुत परेशान थे। उसे तफसील से बताया।
मैं इसके लिए परेशान नहीं था, खुशफहमियां मत दो इसे।
उसकी मुस्कुराहट देखकर कमाल साहब फिर से भड़के और उठकर वहाँ से निकले और अपने रूम की तरफ।
मैं ठीक हूँ गुड़िया।
उसका सर थपथपाकर कमाल साहब की पुश्त देखने लगा।
वैसे बहुत बहुत मुबारक हो भाई, वाकई फ़ख्र हो रहा है आप पर। कैसे इतने सब गैंग के आदमियों से लड़े हैं आप।
वो हैरान होता बोला। बुरहान हंस पड़ा।
पगले, हिम्मत करो, सब आसान लगता है। वैसे ये मेरे जांबाजों की वजह से कामयाबी।
उसके बाल बिखेर कर वो छुप कर रोती आसिया बेगम की तरफ जाता वापस सीढ़ियाँ उतरने लगा। वहीं नूर को दाद की बात सरासर तमस्सुर तंज़ लगी, उसलिए मुट्ठियों भींच कर वहाँ से नीचे भागी इससे पहले कि वो कोई और बात करे। मैं तुमसे कोई बात नहीं करना चाहती बुरहान, बेहतर है कि तुम मुझसे बात ना करो।
उसे पास बैठे देखकर आसिया बेगम कहती वहाँ से उठ गई और कमाल साहब के पीछे रूम में चली गई। नूर ने बहुत अफसोस से बुरहान की यूनिफॉर्म में पुष्ट को देखा था, जिसकी नज़रें नीचे अपने बूट पर झुकी हुई थी। संभालें खुद को भाई, देखिएगा एक दिन सब ठीक हो जाएगा। भाभी को उसकी अपनी हैसियत अम्मी खुद देंगी और मुस्कान को भी। उसके पास बैठते उसे हौसला दिया। बुरहान तवील सांस भर कर रह गया।
मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो मेरी बीवी को हैसियत देते हैं कि नहीं, क्योंकि मेरी बीवी इतनी कमज़ोर नहीं कि वो इन खोखली हैसियत सहारे को ढूंढती फिरे। बात सिर्फ मेरी बेटी की है जो उन्हें दादा दादी समझकर हसरत भरी आंखों से देखती है। बहरहाल उन्हें लगता है कि उनके रवैये से मैं दिल बर्दाश्ता होकर उन्हें खुद से अलग कर दूंगा, तो बता दें उन्हें कि ये दोनों की खुशफहमी है।
वो कहकर वहाँ नहीं रुका, सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर चला गया।
दाद, वो हाउस डेकोरेशन वाले आए हैं।
शेर खान ने आकर उसे बताया। दाद साहिल आकर उठा गया।
अच्छा, तुम उन्हें ड्राइंग रूम में बिठाओ, मैं आता हूँ।
उससे कहकर किचन में गायब होता नूर का आंचल देखा।
दाद, वो मीडिया वाले एंकर गेट पर खड़े हैं साहब के लिए।
उसे दूसरी परेशानी बताई।
यार आप उन्हें छोड़ें, अपना काम करें, पुलिस बाहर मौजूद है, हैंडल कर लेगी।
वो कंधा थपथपा कर किचन में आया। आहट पर नूर ने गर्दन मोड़ कर देखा तो वहाँ दाद को देखकर गूंग सी रह गई।
हम्म, क्या आज कुछ ज़्यादा खूबसूरत लग रहा हूँ?
वो चलता उसके पास आया तो नूर कुछ नामहसूस अंदाज में खिसक गई पीछे।
कल शाम मायूं की रस्म है और इस वक्त तुम यूं आई मीन के दूल्हे के सामने चल रही हो। बंदे की नीयत का बेड़ा गर्क करना है मैडम।
उसका सिप लिया कप उठाकर अपने लबों से लगाते हुए मुतबस्सिम नज़रों से उसके सरापे को देखता गोया हुआ। लहजे में दुखते जज्बात की आंच सी थी कि नूर की हथेलियाँ भीग गईं। हरे रंग के लिबास में सर पर दुपट्टा जमाए वो नज़रें स्लैब पर टिकाए जाने क्या सोच रही थी। दाद की कलाकंद काटने पर भी मुतवज्जा नहीं हुई, या जानबूझकर इग्नोर कर रही थी।
कुछ बोलोगी नहीं?
कप रखते वो उसके हाथ को थाम कर बोला। नूर ने गुस्सा दबा कर छुड़वाना चाहा, पर दाद ने गिरफ्त मजबूत कर ली, जैसे कह रहा हो छुड़वा कर दिखाओ। तुमने होश से बात की शादी में आने के लिए? झुंझला कर और मुसम्मत तर करके बोली।
हाँ जा रहा हूँ वहीं बात करने, पर उससे पहले तुम आ गई हो सामने तो मूड जैसे बदल रहा है। क्या होता, सिर्फ निकाह वाला सिस्टम होता और तुम मेरी, बीच में ये सदियों जैसे दिन ना होते।
वो उसके छोटे से हाथ की हथेली अपनी चौड़ी हथेली पर रखता, उसके ऊपर दूसरी हथेली रख दी। नूर ने हैरत से आंखें उसकी हथेली में कैद अपने छोटे हाथ को देखा। ये क्या कर रहे हो? वो घबराई बाहर को देखती हाथ छुड़वाने लगी कि किसी भी वक्त शेर खान आ सकता था।
तहफ़्फ़ुज़ देना चाहता हूँ तुम्हें, जिससे भागती हो।
अपनी हथेली में मौजूद हाथ को देखते उससे लब रखे हाथ उसका अपने कंधे पर रखते झटके से उसे पास किया। थोड़ी सी पकड़कर उसका चेहरा बुलंद करते उसकी डुबडुबाई आंखों में देखा।
प्लीज़ यार, अब रोने मत बैठ जाना, कसम से बहुत खुश रखूंगा तुम्हें, नाज करोगी अपनी किस्मत पर।
उसकी नाजुक कमर में बाजू डालते उसे करीब किया और झुककर पेशानी पर बोसा देता उसे सिमटने पर मजबूर कर गया।
मुझे उस लम्हे का इंतज़ार है शिद्दत से जब तुम मुकम्मल मेरी दस्तरस में आओगी और मैं अपनी जुनूनी मोहब्बत से तुम्हारे इस नाजुक फूल जैसे वजूद के पोर पोर पर अपनी मोहब्बत की बारिश करूंगा।
प्लीज़। उसके जज्बात से बोझल गंभीर सरगोशी पर बेसाख्ता ही उसकी आंखें बरस पड़ी और रोती उसके सीने पर सर रखकर दूसरे हाथ से हल्के मुक्के बरसाने लगी। दाद ने मुस्कुराते हुए उसे बाजुओं में समेट लिया। कुछ दिन से जो शक व शुबे थे उसके बदले अंदाज पर अब वो जाते रहे। उसे अपने सीने पर सर रखकर दिल का गुबार निकालते हुए देखकर, तुम बहुत बुरे हो दाद, बहुत बुरे, आई हेट यू। कुछ देर अपने दिल का गुबार निकालते वो भारी आवाज़ में कहती, उसे झटके से पीछे करती वहाँ से भागी।
नूर,
उसे दहलीज पार करते देखकर दाद ने मचल कर पुकारा। वो लब दांतों में दबाकर कहता सा रुकी।
क्या उस दिन मेरे रूम में तुम आई थी?
वो चलता कुछ करीब आया कि उसके सवाल पर नूर सरासीमा होकर बुत बन गई।
वो आपसे किसी भी तरह का सवाल करे तो आपको इनकार करके अनजान बन जाना है।
उसके कानों में आवाज़ गूंजी। नूर ने अपने लरज़ते हाथ दुपट्टे में छुपाकर सर को नफ़ी में जंबिश दी।
तुम नहीं थी?
उससे अबरू उचकाकर पूछा। वह हरासा नज़रों से देखती फिर से नफ़ी करने लगी।
पर मुझे उस शाम रूम में तुम्हारी खुशबू एहसास ज़मीन पर आंसू के कतरे मिले थे बेड के पास, वो क्यों?
उसकी गाल पर हाथ रखकर वो मोहब्बत और नरमी से पूछ रहा था, पर नूर को ये नरमी मोहब्बत से खौफ सा आ रहा था। अजीब अंदाज सा बहलाकर पूछने का कि उसके वजूद में सर्द लहर दौड़ गई। वो वो मैं आई थी। आंखें मीच कर उससे जैसे जहर का घूंट हलक से तर किया।
हाँ तुम आई थी, फिर वहाँ रोई क्यों थी और किस वजह से रूम में आई थी? मुझे पूरी बात बताओ नूरुलैन।
उसके कहते दोनों हाथों में उसका चेहरा भरा। हाँ मैं आई थी, पर वो फाइल्स रख कर जाने वाली थी कि हूर की याद आ गई और मैं, तुम, बुरहान भाई, हूर सबका साथ याद करके वहीं बैठकर रोने लगी। भीगी आवाज़ में तर तर आंसू गिराती वो बोली। उसे रोते देखकर दाद ने उसे सीने से लगाकर सर थपका।
ओके कोई बात नहीं, बस रोते नहीं। तुम रूम में जाओ, आराम करो और खुद को पुरसुकून करो, क्योंकि फिर सारा सुकून मैंने जो लूट लेना है।
उसके आंसू साफ करते गाल सहलाई वो जोशरी से अंदर इसमें दूर हुई और सर बात में हिलाकर वहां से भाग गई।
मैं भी क्या क्या सोचने लग जाता हूँ। इसमें ठीक से दांत का सामना करने की हिम्मत नहीं। कजा के अलिफ को पहचान कर ऐसे घर में चले, वो भी मेरे यूं नज़दीक।
उसकी पुश्त को देखकर वो सर झटकता सोच कर मुस्कुराया।
उसे याद था जब उस दिन रूम में गया था, उसे रूम में कुछ गैर मामूलीपन महसूस हुआ। उसने पूरे रूम पर नज़रें घुमाई तो एक जगह ठटक गई। वो थे बेड के पास ज़मीन पर आंसुओं के गोल कतरे। उससे पंजे के बल बैठकर वो कतरे देखे तो सबसे पहला चेहरा उसके आंखों में नूर का उतरा। फिर रात के अंदाज खौफ हरासा ने भी उसे झटका दिया। अलबत्ता उसके डॉक्यूमेंट्स उसकी जगह सब अपनी जगह पर रखी थी। वो समझ नहीं पाया कि ये सब अलिफ का खौफ था या उसकी असलियत जान गई थी, पर इस वक्त उसे करीब रोते पाकर वो उसके दिल का दुख समझ गया था। पहले अपनों से दूरी, दादा दादी ताया ताई की नफ़रत, उसके बाद सख्त गुर्बत, फिर माँ बाप का बिछड़ना, वो भी बहन की मौजूदगी में उसकी ज़िद से, उसके बाद बहन का गायब होना, ख़ानदान की चुभती बातें, अकेलेपन, माँ बाप से दूरी, बहन की नामौजूदगी, वो क्या सुख का सांसें थी। उसका टूटना, बिखरना, ज़िद करना सब उसकी नज़र में जायज़ था और वो अपनी बोनी के सारे लाड उठाने को तैयार था कि वो सिर्फ एक बार उसे मोहब्बत से देखे या उसके अंदर नर्म जज्बात उसके लिए पैदा हों। और वो जानता था दाद के लिए वो बहुत ख़ास जज्बात रखती है, सिर्फ अपने बिखरे वजूद में समझ नहीं पा रही। उससे तो डर था कहीं इतनी परेशानी में नर्वस ब्रेकडाउन ना हो जाए। बस वो चाहता था अब उसकी ज़िंदगी में आ जाता कि दिल की बोनी होने के साथ वो उसकी राजदार भी बन जाए, फिर वो उसे छुपा दे खुद में हर गम से छुपा कर।
बस मेरी जान, एक बार बोनी ब्राइड बनकर अपने दाद के पास आ जाओ।
वो बड़बड़ाता हुआ ड्राइंग रूम की जानिब बढ़ा। उसका इरादा पहले मुलाज़मीन को हिदायत देनी थी घर की सजावट की जो कमाल साहब ने उसके ज़िम्मे डाली थी।
कहाँ हो बेगैरतो, अभी अपने बूथों के साथ हाजिरी दो।
मोबाइल निकाल कर उसने अपने दोनों दोस्तों को कॉल की और उनके हेलो कहने से पहले ही गुस्से से बोला,
यार अभी सोने दे दादे, कुछ देर बाद कॉल करना।
सुमेर ने कहते करवट बदली।
खबरदार अगर तुमने सोने की कोशिश की, मुझे दो मिनट में यहाँ सामने चाहिए। सब कमीने मेरी शादी है, मजाक नहीं समझे।
वो गुस्से से बोला। सुमेर के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई।
इतना तो उतावला सर
शहरियार
भी नहीं हुआ था जितना तुम हो रहे हो। चल पहुंच रहा हूँ, कहीं भाग ही ना जाओ।
सुमेर तमस्सुर से बोलता उठा।
आ चल, मुझे मत बता उतावले का, ज़रा जाकर सर को इनवाइट तो करना मेरी शादी का।
उसे दांत पीस से कहा क्योंकि शहरियार की अभी शादी हुई थी और वो छुट्टी पर था। उन्हें भी सख्त मना किया था कि कोई उसे डिस्टर्ब ना करे।
क्या बकवास है, मैं क्यों जाऊं? फहाद से बोल।
वो भड़क गया।
लानती हो, मुझे तुम सबसे यही उम्मीद है। आने दो अपनी शादी के दिन, फिर देखता हूँ।
गुस्से से कहते उसे कॉल डिस्कनेक्ट की और आगे बढ़ा। आलम के पास कुछ देर बाद जाने का इरादा करते वो इस वक्त पूरी तरह काम में जुट गया। फिर कुछ ही देर में अलवी हाउस में झुरमट उमड़ आया उसके दोस्तों का और फिर कहकूँ छेड़छाड़ मस्ती में उसका हाथ बटाने लगे। साथ पूरी तरह नूर के हवाले से टांग भी खींच रहे थे, जिससे दाद का चेहरा सुर्ख था और कहका लगाकर उन्हें और जला देता।
कोई माने ना माने, ये हमारे ग्रुप का एक खुफिया कमीना बंदा है। मुझे तो मासूम भाभी पर तरस आ रहा है, बेचारी। हमारी सारी हमदर्दियां उनके साथ हैं।
जाकिर ने इंतहाई अफसोस से कहा और फूलों की सजावट करने लगा।
बकवास बंद कर, अपनी हमदर्दियां अपने पास रख।
दांत झिड़क कर बोला कि सबका मुश्तरका कहकहा गूंजा।
सच कह रहा है जाकिर, इस जैसा मासूम कमीना नहीं देखा।
फहद के कहने पर दांत सख्त अल्फाज से टोक रहा था। नूर रूम में बैठी सब सुन रही थी। वहीं कमाल साहब और आसिया बेगम मधा मुस्कुरा रहे थे। दोनों ने अपने बेटे को दिल से दुआ दी खुशियों की। उसकी नज़र सामने टिकी थी जहाँ उसकी बेटी की गोद में मुस्कान का सर था और अपने छोटे छोटे हाथ सर पर फेरती उसे शायद कोई परी वाली स्टोरी सुना रही थी। दरवाजे की आहट पर दोनों ने चौंक कर उसके समय देखा। वो फराख दिली से मुस्कुराया।
यहाँ आओ।
उसने बाहें फैलाई दर्द के बावजूद फेरी के लिए। सॉरी बाबा, आप बहुत गंदे हैं। आपने मेरे सोने के बाद मेरी मामा से फाइट की और उन्हें बांध कर चले गए। मामा पूरी रात जागती रहीं, उन्हें बहुत तकलीफ हो रही थी, वो बैठी रहीं। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं बाबा? इंतहाई दुख बेयकीनी से कहती वो आखिर में अपनी भीगी आंखें मसल गई। झटका इस कदर ज़ोरदार था कि वो संभल भी न पाया और सर जैसे चकरा गया अपनी बेटी के मुंह गंदा सुनकर।
फेरी बेटा, ये झूठ बोल रही है। इसने मैंने बांधा था पर ये मुझे ड्यूटी से जाने पर रोक रही थी।
वो तड़प कर उसके पास पहुंचा और उसे बाहों में भरना चाहा कि वो मुस्कान की समेत खिसकी। इसलिए बाबा, क्योंकि मामा जानती हैं फेरी के पास सिर्फ एक ही बाबा है प्यार करने वाले। अगर अल्लाह ना करे उन्हें कुछ हो गया तो फेरी का बाबा कौन बनेगा? उसे प्यार कौन देगा आपकी तरह? वो हाथों में मुंह छुपा कर बुरी तरह रोने लगी।
फेरी बेबी,
वो मचल के उसे उठाने लगा पर वो मज़ीद नाराज़गी में आगे खिसकी।
तुम कुछ कह क्यों नहीं रही?
वो गुस्से से मुस्कान से बोला, वो क्या बोले बाबा, उनके मुंह पर तो जाते हुए टेप लगा दी है, हाथों में हथकड़ियाँ, पाँव बांधे। कोई मामा से इस तरह करता है? उसकी सुनते बुरहान जल्दी से कैप और बेल्ट निकाल कर टेबल पर रखता बेड पर आया।
देखो बाबा की जान, बाबा मामा को मजबूरी में बांध गए थे, आइंदा ऐसा नहीं होगा।
झपट कर उसे बाहों में भरते सीने से लगाया और उसके चेहरे पर बोसे देने लगा। हम मामा को खोलें, हमने नाश्ता नहीं किया। वो अभी भी रूठी हुई थी, इससे बुरहान ने जल्दी से उसके हुक्म पर सर को हम दिया।
देखो मैं तुम्हें खोल रहा हूँ, पर तुम कोई झगड़ा नहीं करोगी। मुझे सख्त नींद लगी है, फिर रात को शॉपिंग पर चलेंगे।
उसके रुखसार थपथपा कर वो बोला और जेब से कीस निकाल कर उसके हाथों की हथकड़ियाँ खोली। पाँव तो उसकी बेटी शायद खोल चुकी थी, पर मुंह पर टेप अभी भी था। गो कि उसे हटाना नहीं चाहिए था, पर वो अपनी बेटी की नज़रों में गिरना नहीं चाहता था, तभी मुंह खोल दिया। मुस्कान वैसे ही साकित वहीं पड़ी उसके बाजुओं को देख रही थी, जबकि अब फेरी मुतमईन थी। वो इंटरकॉम पर दोनों के लिए नाश्ता शेरहान को भेजने का कहता चेंज करने चला गया।
मुझे जिंदा देखकर सदमे से फौत हो गई हो क्या?
वो जब फ्रेश होकर बाहर आया तो उसे उसी पोजीशन में देखकर तंज़ फेंका। बुरहान को हैरत हुई जब उससे कोई जवाब नहीं दिया। अलबत्ता फानूस को घूरती रही। तौलिए से बाल रगड़ते उसे तौलिया गर्दन में डाला और डोर नॉक होने पर मुलाज़मा को इजाज़त दी, जिससे आकर टेबल पर नाश्ता लगाया।
अच्छा, दफन बाद में करूँगा, पहले जाकर फ्रेश हुआ और नाश्ता कर लो।
तौलिया सोफे पर फेंकते हुए बेड पर लेटा। ब्लैक बनियान और ब्लैक इजी ट्राउज़र में मलबूस चिट ले दिया।
जाओ फेरी बेटा, तुम खा लो।
उसे हठधर्मी ज़िद में पड़े देखकर वो दांत कचकचाता फिर अपनी बेटी से मोहब्बत से बोला। फेरी सर हिलाकर बाथरूम से हाथ धोकर टेबल पर आई।
छोड़ो दिलरुबा गैंगस्टर गुस्सा, अब जाओ खा।
उसका जुमला अभी पूरा नहीं हुआ था, उसका मुक्का घूमता हुआ उसके जबड़े पर पड़ा। उससे दहल कर उसे देखा और अपने जबड़े को सहलाया। बात मत करो मुझसे, खून कर दूंगी तुम्हारा। वो अचानक हलक के बल धाड़ी। बुरहान ने जबड़ा सहलाते घूरा। अलबत्ता फेरी नॉर्मल अंदाज में बैठी थी। मुझे ही शायद इस सब की आदत डाल देनी चाहिए। उससे बड़बड़ाकर एक पीस मुंह में रखा और नसें बेसाख्ता उठाई तो दोनों को एक दूसरे को खा जाने वाली नसों से घूरते पाया। वो जानती थी अब खतरनाक दो फाइटर्स की फाइट होने वाली है, इसलिए वो पहले ही अपना पेट भर लेना चाहती थी। मुझे बता दे बिरयानी किसमें पकानी है, चने में या गोश्त में? उसकी बात पर दोनों ठटक कर उसे देखने लगे, जो अपने छोटे छोटे हाथों से निवाला लेती उन्हें बहुत प्यारी लगी।
किस लिए?
बयक वक्त दोनों बोले और अगला लफ्ज़ कहने से पहले एक दूसरे के मुंह पर ज़बरदस्ती हाथ जमा दिया। अरे भाई, जिस तरह घूर रहे हैं उससे तो एक ही बिरयानी अखज़ की जा सकती है, तीजे की। उसकी बात पर दोनों की आंखें फैली, जबकि फेरी का कहकर रूम की फिजा में गूंज उठा।
आलम।
खामोशी पर उसने बेसाख्ता पुकारा।
हम्म।
वो अपने ऑफिस में बैठा फाइल देखता, साथ ही हाथ में मौजूद सिगार से कश लेते कान में लगी ब्लूटूथ से दाऊद बात कर रहा था।
क्या तुम इजाज़त दे सकते हो मेरी शादी में इनको भेजने की?
कुछ झिझक कर वो फिर बोला।
नहीं।
बगैर वक्त लिए आलम ने संजीदा लहजे में जवाब दिया। वो सांस खींच कर रह गया।
और मेरी बीवी को नहीं मालूम पड़ना चाहिए कि उसकी बहन की शादी है। आलम, मैं उसका पूरा ख्याल रखूंगा।
वो इल्तिजाइया बोला।
मुझे उम्मीद है अलिफ, तुम इस फरमाइश के साथ मेरे सामने नहीं आओगे।
उसने कहकर खटके से राब्ता मुनक़ता किया। दाद बेबसी से मोबाइल देखता रह गया।
पर मुझे कोशिश ज़रूर करनी चाहिए।
वो गुस्सा बढ़ाने लगा खुद का। वहीं सोचते आलम के माथे पर बल पड़ गए। तुम? सिमी नर्स की जगह उससे पाकर गुस्से से बोली।
सिम्मी जी पानी लें।
उससे मासूमियत से पानी का गिलास सामने किया, वो मुंह फेर गई।
देखो लड़के, मेरा तुमसे कोई रिश्ता नहीं, इससे बेहतर है मुझे मुखातिब मत करो। वो मुँह फेरे ही उसकी तरफ से वॉक करने लगी। शाम के सुनहरी साए फैल रहे थे और वो इस हसीन वक्त में नर्स के साथ लॉन में वॉक कर रही थी कि उसे अचानक प्यास लगी। उसे नर्स को भेजा पानी लाने, पर अब नर्स की जगह आरिफ को देखकर उसके माथे पर बल पड़ गए, मुंह भी फेर लिया।
इसमें कौन सी बड़ी बात है, हम रिश्ता भी बना लेंगे।
वो शरारत से बोला, जिस तरह तुम मासूम दिखते हो वैसे हो नहीं, इंतहाई बदतमीज लड़के हो। वो कपकपाती आवाज़ में कहकर आगे बढ़ी।
मुझे बुरा नहीं लगा सिम्मी जी, बहुत अच्छा लगा कि आप मुझे जानती पहचानती हैं। सिर्फ इस बात का दुख हुआ था कि आप मेरा एक राज भी नहीं छुपा पाई जालिम सिमात से। मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी सिम्मी जी।
उसे जता कर कहा, वो जज्बस होकर रह गई। बदतमीज लड़के, जाओ यहाँ से, वरना मैं अपने भाई से तुम्हारी शिकायत कर दूंगी। वो चिल्लाई।
शिकायत? कैसी शिकायत?
उससे आंखें फैलाई। ग्रे कलर के सूट में शानों पर मेहरून बड़ी सी चादर डाले, ग्रे दुपट्टा हिजाब स्टाइल बांधे वो खफा और सिज लग रही थी। और सितम ये कि वो सीधा आरिफ के दिल में उतरती उसे बेचैन किए रख रही थी। देखो लड़के,
आप प्यार से मुझे आरी कह सकती हैं।
वो शर्माने की एक्टिंग करता नजरें झुकाए बोला। सिमी झटके से मुड़ी और अपनी आंखें फैलाकर उसे देखने लगी। आरी कहाँ से, किससे आरी? अगले ही लम्हे उससे मुस्कुराहट छुपाई, अलबत्ता प्यार पर उससे सख्त घूरी थी। वो अपनी उम्र से अच्छी तरह वाकिफ़ थी और समझ भी रही थी कि ये उसके साथ मजाक कर रहा है, वरना पागल कुत्ते ने थोड़ी काटा होगा कि उससे प्यार या कोई ऐसी गलत सोच रखेगा।
नहीं नहीं, वो वाला आरी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं जज्बात से पुरमर्द हूँ।
उससे गड़बड़ा कर सफाई दी, पर जज्बात लफ्ज़ पर कुछ यूँ सिम्मी की आंखों में घूरा कि वो जज्बस होकर रह गई।
मैं तो वो वाला आरी कह रहा हूँ, मिसाल तौर पर जैसे आलम हुरुलैन को कहता है एन, दाऊद नूरुलैन को कहता है बोनी या नूर, मैं मुस्कान को कहता हूँ मिस्सी और हुर कहती है मिसनी। उसी तरह से चाहता हूँ आप मुझे आरिफ से अरब या आर कहें, अरबी कुछ भी कहें, आरी भी कह लें, दिल चाहे तो अरबा अरबी कह दें, बस सिर्फ प्यार और मोहब्बत से कहें, दिल खुश होता है ना।
दांतों की नुमाइश करते हुए वो बड़े दिलरुबा अंदाज में कहता मुसलसल शर्मा कर फरमाइशी कर रहा था। हाथ में पानी का गिलास अब भी मौजूद था। सिम्मी के दो कान साए साए कर रहे थे। वो कान की लो तो सुर्ख पड़ चुकी थी। इस सारी बकवास का क्या मतलब है? मेरी बला से जाओ बाहर में, दिमाग से आरी हो जाओ। तुम्हें शर्म नहीं, बड़ों से कैसे बात करते हैं? हाथ मारकर पानी का गिलास फेंकती वो गुर्राई। आरिफ सटपटा गया, पर फ़ौरन खुद को संभाला।
मैं एक novel रीडर हूँ सिम्मी जी, मुझे novel पढ़ना बहुत पसंद है और जब से आपको देखा है तब से एज डिफरेंस novel बहुत खुशी चाहत से पढ़ता हूँ, क्योंकि हमारी कहानी भी कुछ यूं ही है।
सिम्मी ने हैरत से देखा, वो क्या कह रही थी और वो क्या बता रहा था। उसे सच में ये लड़का दिमाग से आरी लगा।
मैं सीधा साधा अशरफुल नेक मजबूत अक्लमंद बंदा हूँ, घुमा फिरा कर बात नहीं करूँगा। बस मैं आपको पसंद करता हूँ सिम्मी जी, उम्मीद है आप समझ गई होंगी। खाना पकाने की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, मैं आलम के साथ रहकर सब सीख गया हूँ। कमा अच्छा लेता हूँ, घर ले लिया है जिसमें एक बेडरूम, दो babies room, open kitchen, drawing room, dining hall, छोटा और खूबसूरत लॉन्च है। मेहमान के लिए कोई ठिकाना नहीं क्योंकि मैंने आने नहीं देना। फिर मेरी बहन ही क्यों ना हो, वो बड़ी नागिन है, आएगी तो मेरा झगड़ा करवा लेगी। इससे दरवाजे पर ही हेलो हाई करेंगे। आल लगाने का मतलब सिर्फ अपने इजहार को यूनिक बनाना चाहता हूँ, जैसा अभी तक दुनिया में किसी ने नहीं बनाया होगा, क्योंकि मैं कुछ अल यूनिक बंदा हूँ। बच्चों के रोने तंग करने की टेंशन ना लें, मैं ऐसी चिप तैयार करूँगा कि आपको सिर्फ दूर से देखकर खुश होंगे। अब प्लीज़ इस राज को तब तक दिल में रखिएगा जब तक आपके दिल में कुछ कुछ होना शुरू नहीं हो जाता। फिर मैं खुद ही आपके उस संकी हिटलर भाई से बात करूँगा।
उसकी सफ़ेद कलाइयों में वो खनकती ग्रे चूड़ियों को देखते संजीदा होकर कहता रहा था, जबकि सिम्मी को लगा उसके सर पर सातों आसमान आ गिरे हों। वो हवनकों की तरह उसे देख रही थी जिसकी आंखें देख धोखा और कानों सुना झूठ हो।
मुझे आपसे बहुत सी उम्मीदें हैं सिम्मी जी।
वो आंखें पटपटा कर बोला, चटाख। अगले ही लम्हे फिजा में थप्पड़ की आवाज़ गूंज उठी और साथ सिम्मी का आंसू भी फिसल कर गालों पर गिरा। मैं ये ज़िंदगी सिर्फ अपने भाई के लिए जीना चाहती हूँ। खबरदार, अगर बीच में कोई बकवास की तो मुंह तोड़ दूंगी तुम्हारा। और एक बात, संगी हिटलर मेरा भाई नहीं तुम हो। दिमाग से आरी इंसान कहीं के, शर्म तो तुम्हें छू कर नहीं गुजरी। उससे गज़ब के कहर से उसका चेहरा सुर्ख टमाटर हो रहा था। बदतमीज़, उम्र तमीज़ का लिहाज नहीं। वो बड़बड़ा कर खा जाने वाली नज़रों से घूरती अंदर की समेत बढ़ गई, जबकि पीछे वो उसके थप्पड़ और चूड़ियों की खनक के सैर में जकड़ा हुआ था।
अल शर्म वल तमीज़ तो मुझ में पैदाइशी नहीं। दूसरा, अल मोहब्बत कहाँ उम्र देखती है, वो तो अल अंधी होती है।
पीछे से आवाज़ से उछल कर होश की दुनिया में लौटा। मुस्कान का कहका बुलंद गूंजा।
क्यों टपकी हो अब?
झटके से मुड़कर गुस्से से गुर्राया, पर साथ छोटी सी फेरी को देखकर वो कदरे संभल कर मुस्कुरा दिया।
अरे हमारी फेरी मामू से मिलने आई है।
खुश होते उससे फेरी को उठाया, वो मुस्कुरा दी। मामू आप क्यों गुस्सा थे? क्या आप भी फिर मामा से फाइट करेंगे? मामा तो आप सबसे लड़ लड़ कर थक ही जाएंगी। और वो कौन थी जिन्होंने आपको ठास से थप्पड़ मारा? वो मुंह पुसोड़ने लगी कि सिम्मी को याद करके मुस्कुराहट छुपा कर बोली। आरिफ हंस पड़ा।
अरे नहीं मामू की फेरी, मामू तो बस आपकी मामा और मेरी नागिन से बात कर रहे थे। और आपको मालूम है वो कौन है? क्यों बताऊं?
वो मुस्कान की चिढ़ती मुस्कुराहट को नज़रअंदाज करते अंदर की जाने बढ़ा। पीछे वो भी हंसती आई। उसकी नज़रों के सामने तो सिर्फ वो कुछ लम्हे पहले वाला सीन घूम रहा था जब उसके भाई के मुंह पर थप्पड़ पड़ा और मबहूत से थप्पड़ मारने वाली को देख रहा था।
अहमक बिच्छू। वो हंसी उसके पीछे हुई। अस्सलाम वालेकुम, मैं मुस्कान, आरिफ की सौतेली बहन। लॉन्च में बैठी सिम्मी के पास आकर उससे अपना तारुफ करवाया। सिम्मी ने गौर से उस पैंट शर्ट लॉन्ग कोट में मलबूस लड़की को देखा, जिसके सुनहरी बालों की पोनी टेल झूल रही थी और सुनहरी आंखों में तबस्सुम लिए उसे देख रही थी। मैं समी आलम, आलम की बड़ी बहन। उसे चोर नज़रों से लॉन्च में बच्ची को लेकर उसके सामने सोफे पर बैठे आरिफ को देखते बड़ी पर जोर दिया। और मैं इनकी बेटी मुस्कान बुरहान अलवी। मामा बोले तो छोटा पैकेट बाबा की फेरी। आरिफ के इशारे पर फेरी ने भी झट से अपना तारुफ करवाया। सिम्मी सर हिलाती मुस्कुराई, पर जल्द ही अपनी मुस्कुराहट समेट गई जब उस अखलाक से आरी इंसान की गहरी नज़रें अपने चेहरे पर पाई। क्या मुसीबत है, बंदा अपने घर में भी सेफ नहीं। गुस्से से बड़बड़ाहट से ज़रा बुलंद आवाज़ में कुलस कर कहती वहाँ से निकली। शर्म की गोली होती तो पहले तुम्हें खिलाती। मुस्कान ने तंज करते आरिफ को शर्म दिलाना चाहो।
अब मैं क्या कर सकता हूँ जब साइंस तरक्की नहीं कर रही। चीन या अमेरिका होता तो अब तक बन जाती शायद। फिर मैं भी बनाकर तुम्हें खिला देता कि यूं मुंह उठाकर नहीं चले आते।
वो फेरी को उठाकर सिम्मी के चले जाने पर बदमज़ा होता रूम की तरफ बढ़ गया जहाँ पपी मौजूद था। कोई डिवाइस चिप वायरस ही खुद में मुंतकिल कर दो शर्म के लिए कि जिससे बना दी उसकी इज्जत।
शट अप मुस्कान, मैं कोई बुरा काम नहीं कर रहा, मुसलमान हूँ और मुझे तुमसे ज़्यादा मालूम है कि आलम की इज़्ज़त मेरी इज़्ज़त है, इसलिए मैं उसे जायज़ तरीके से अपनी इज़्ज़त बनाना चाहता हूँ। ये गलत तरीका नहीं। हाँ, मैं बस उसे बताना चाह रहा था कि अचानक से आलम के सामने मेरे प्रपोजल पर वो हर्ट ना हो। अंडरस्टैंड?
तड़क कर कहते वो रूम में बंद हो गया। फेरी क्या कह सकती थी, उसे मालूम था जहाँ उसकी माँ होगी वहाँ बहस झगड़ा तकरार तो होगा। इसी पपी को देखा कर आरिफ के साथ खुश होती उसकी समेत मुतवज्जा हो गई और अब दोनों मिलकर उसे खाना खिला रहे थे।
तुम्हारे पापा कहाँ हैं फेरी?
उसके गाल छूकर वो मोहब्बत से पूछने लगा। फेरी ने मुस्कुराते पपी से नजरें हटाकर उसे देखा। घर में है, मामा बांध कर आई हैं, वो मुस्कुराती बोली। आरिफ को तो जैसे धचका लगा।
बांध कर आई है रस्सियों से? क्यों?
हम्म हम्म हथकड़ियाँ लगाकर मुंह पर टेप लगाए, पाँव अपने स्कार्फ से बांधे, फिर सीने के गिर्द मजबूती से मेरा दुपट्टा बांध दिया ताकि वो हाथों को हरकत न दे सके। हालांकि पापा ने तो सिर्फ उनके हाथ पाँव बांधे और मुंह पे टेप। वो नॉर्मल लहजे में बता रही थी जैसे कोई बड़ी बात नहीं।
पापा ने कुछ नहीं कहा?
खुद को फ़ौरन संभाल कर उसे धचके के बावजूद लहजा सरसरी सा रखा। नहीं, बाबा क्या कहेंगे, मामा काफ़ी अच्छी फाइटर हैं, सो बाबा को जल्दी हैंडल कर लेती हैं। वो नज़रें पपी से हटाकर आरिफ की पहली आंखों में देखती मुस्कुराई। आप डर गए हैं मामू, आप डरे नहीं, वो दोनों सिर्फ एक दूसरे को मारते हैं, बाकी सबसे नाराज़ रहते हैं, मारते नहीं। वो उसके हाथों पर हाथ रखती गुस्सा देने लगी।
बेटा, वो मेरी बहन है, डोंट वरी, मैं नहीं डरता।
वो मुस्कुराकर हाथ लबों से लगाता बोला। <laughs> आपको पता है, मामा कहती हैं आप उनके भाई नहीं, सौतेले बच्चों हैं और उनका खून सुर्ख है, जबकि आपका सफ़ेद। आरिफ का मुंह सुर्ख पड़ गया। उसे मुस्कान से उम्मीद नहीं रखनी चाहिए थी कि अपने बच्चों से अच्छे से तारुफ करवाएगी उसका।
नहीं बेटा, मेरा खून सुर्ख है, ज़रा काट कर देखो, प्योर सुर्ख खून है। आपकी मामा का काला खून है, गटर जैसा।
वो झट से अपनी उंगली उसके मुंह के सामने करता बोला। फेरी ने पहले उसे देखा, फिर उंगली को। अच्छा, पर मामा का गटर जैसा काला खून क्यों है मामू? उसकी हैरत बेयकीनी से आगे फैल गई।
वो बेटा क्या बताऊं, बहुत लंबी वाली दास्तान है, कैसे बताऊं, दिल दुखता है मेरा।
उसे मायूसी से कहा। फेरी को उस पर तरस आ गया। अच्छा रहने दे, मत बताएं। उसकी बात सुनकर आरिफ गड़बड़ा गया।
अरे नहीं मेरी जान, तुम्हें ज़रूर सुनना चाहिए, आखिरकार तुम उसकी बेटी हो।
उसे उठाकर बेड पर बैठाते वो उसके पाँव में सामने बैठ गया। उसे बहुत पसंद आई थी, बिल्कुल मुस्कान जैसी, हसास, नासमझ सी। वो भी ऐसी ही होती थी, ज़रा सी तकलीफ पर तरस खाने वाली रहम दिल। बताएं मामू, क्या हुआ था?